रामसीता स्वयंबर में लगे थे 100 किलो फूल हवाई जहाज का लिया था सहारा रमायन के कई रूप दर्सकों ने देखे हैं कई लोगों ने इस महा गाथा को छोटे परदे पर जिवित करने की कोशिश की है लेकिन हर कोई सफल रहा हो ये ज़रूरी नहीं सिर्फ रामानं सागर की रामायन और आनंद सागर की रामायन ने दर्सकों के दिलों में अलग जगब बनाई थी गुर्मित चौद्री को बतौर राम और देवीना बनरजी को बतौर शीता काफी लोग प्रियता मिली थी रामायन का वैसे तो हर दृष्य अद्बुत और खूबसूरत होता है लेकिन रामसीता का सोयंबर देख हर कोई भाव विवोर हो जाता है उस दृष्य को आँखों के सामने जीवित किया था रामाननसागर और आननसागर ने अब रामानन सागर की रामायन के बारे में तो सभी को काफी कुछ पता है लेकिन आनन सागर की रामायन बनाने में भी खास सयारी लगी थी